अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है? आज मैं आपको बताने लगी हूँ fixing spray क्या होता है, setting spray क्या होता है और shining spray क्या होता है जो काशीज़ करते हैं। इन तीनों का डिफरेंस बताऊंगी, यूज़ बताऊंगी और पार्लर यूज़ बताऊंगी, हैक्स बताऊंगी जिससे आपकी बेस long-lasting होगी और 20 से 25 घंटे नहीं उतरेगी, गारंटीड। आप करके देख लीजिएगा, कोई भी आपके पास बेस पड़ी हो, कोई भी foundation पड़ी हो, कोई भी मिनरल बेस पड़ी हो, इस तरीके से कीजिएगा और आपने मुझे ज़रूर बताना है, ठीक है जी। आज का हम लोग हैक स्टार्ट करने लगे हैं। हैक नहीं है एक्चुअली, ये सीक्रेट ही है जो मैं आज आपको बता रही हूँ और डिफरेंस बता रही हूँ जो आप लोगों को पता नहीं होता। जो fixing spray होता है, ये देख लें, कभी-कभी उसका स्प्रे ख़राब हो जाता है, उसको हम लोगों ने किस तरह से यूज़ करना है। और fixing spray बिल्कुल लास्ट में यूज़ किया जाता है, जब आप लोग मेकअप को फिनिश कर लेते हो तब आप लोग fixing spray use करते हो, ठीक है जी। और दूसरा स्प्रे जो होता है वो setting spray होता है, जिसको आप मेकअप करते करते यूज़ करते हो और स्प्रे करते हो, जिससे मेकअप आपका long-lasting होता जाता है। आप लोग जब भी बाय करने जाते हो, आप fixing spray और इसके अंदर ये setting spray है, इसको कन्फ्यूजन आप लोग आ जाती है आपके दिमाग में, आपको जो भी आपको पकड़ा देता है शॉपकीपर, आप वो लेके आ जाते हो और आप नहीं पढ़ते हो इसके ऊपर कि fixing spray है या ये setting spray है। इन दोनों का यूज़ बिल्कुल डिफरेंट है और रिएक्शन भी बिल्कुल डिफरेंट है। जो आपका setting spray होता है उसके अंदर ग्लिसरीन होती है, इसका आपने ख्याल करना है, इसको आपने fixing spray के तौर पे यूज़ नहीं करना, इसलिए आपकी आपकी जो बेस होती है पैची हो जाती है। ये देख लें, कस्टमाइज बेसिस बनी हुई हैं और ये बिल्कुल ये वाली बेस ड्राई हुई भी है। अब आपने क्या करना है, अगर आपने long-lasting बनानी है, ब्राइट की बनानी है या गर्मियों में बनानी है समर बेस, आपने इसके ऊपर setting spray करना है और इसको आपने ये देख लें लिक्विड फॉर्म में बना लेना है। ये आप देख लें यूज़ इसका, ये देखें कितना स्मूथली ये लग रहा है और आराम से लग जाएगा। इसको आप डैबिंग मोशन में लगाएं, चाहे आप इसको ब्रश से लगाएं, बिल्कुल आपकी स्किन में पेनिट्रेट कर जाएगी और उसी टाइम ड्राई हो जाएगी, बिल्कुल भी ओवर नहीं लगेगी। ऊपर आपने इसे स्पॉन्ज ले लें या फिर आप ये डैबिंग वो ले लें और इससे आपने डैब डैब करके इसको एब्जॉर्ब कर देना है, ठीक है। एक तरीका तो इसका ये हो गया। दूसरा तरीका आपने क्या करना है, आपने ये वाला स्पॉन्ज भी यूज़ कर सकते हैं और ये फिक्सर भी यूज़ कर। ये देखें आपने इसके ऊपर स्प्रे किया, fixing spray नहीं setting spray को, उसके बाद आपने बेस के ऊपर इसको लगाया जो ड्राई होती है, उसके बाद आपने इसको अपने फेस पे लगा लेना है, ठीक है। इससे भी आपकी स्किन long-lasting बनेगी। अगर आप ब्रश यूज़ नहीं करते हो तो स्पंज यूज़ करते हो या फिर आप कोई भी ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ करते हो, आपने उसको गीला सिर्फ और सिर्फ setting spray से करना है, fixing spray से नहीं करना। fixing spray को मिक्स नहीं करना, fixing spray सिर्फ लास्ट में होता है, ठीक है, ये ख्याल करना है। अगर आप setting spray को कर दोगे अपनी बेस के ऊपर लास्ट में तो वो पैची हो जाएगी क्योंकि उसके अंदर ग्लिसरीन होती है, इसलिए आपकी सारी बेस ख़राब हो जाती है। अच्छा ये देख लें, ये मेरे पास मिस रोज़ की हांडी बेस है। अगर आपको ये लिक्विड ही मतलब कि आराम से लगने वाली कोई भी बेस आपके पास है और आप कहते हो कि ये long-lasting हो जाए, क्रैक हो जाती है, तो आपने इसको किस तरह से सेट करना है, आपने इसको लगा के इसके ऊपर आपने setting spray लगाना है। setting spray लगाने के बाद आपने इसको डैबिंग मोशन में इस तरह से फिक्स करना है, ठीक है। जितनी ज़रूरत होगी बेस को वो अपने अंदर पेनिट्रेट कर लेगी।
setting spray को और आपकी बेस लॉन्ग लास्टिंग हो जाएगी, वाटर प्रूफ हो जाएगी, 20 से 25 घंटे आराम से लगेगी, ठीक है। सेकंड वे ये हो गया। अब थर्ड वे हम क्या करेंगे, ये देख लें, ये हमने एक्वा का पैन केक लिया है आई वन का। अब आपको पता है इसको पानी से यूज़ किया जाता है, हम इसको पानी से यूज़ नहीं करेंगे, इसको बॉटल्स में बना कर रखा जाता है पॉलर्स में। तो आपने इसमें क्या करना है, आपने इसके अंदर ये अगर आप लास्ट में यूज़ कर रहे हैं तो आपने इसके अंदर fixing spray डालना है, ठीक है। fixing spray डाल के आपने इसको यूज़ करना है, ये देख लें, क्योंकि हम लोग जब बेस बना लेते हैं, नीचे हम लोग आ, कोई भी लिक्विड बेस लगाते हैं या कोई भी हम लोग स्टिक लगाते हैं, उसके बाद हम लोगों ने इसको आखिर में ऊपर अप्लाई करना होता है और पाउडर लगा के छोड़ देते हैं। तो ये लास्ट वाला जो स्टेप होगा, चाहे लास्ट वाला स्टेप आपका इसका हो या फिर आपका मिनरल बेस का हो, उस वक्त आपने fixing spray उसके अंदर डालना है, ठीक है। setting spray नहीं डालना, fixing spray डालना है, ताकि आपकी ऊपर से इस तरह से जैसे प्लस्तर हो जाता है ना, वैसे हो जाएगी आपकी foundation और फ्लॉलेस हो जाएगी, पाउडरी लुक बिल्कुल भी नहीं आएगी। जो लोग कहते हैं ना हमारी बेस पे पाउडरी लुक आ जाती है, ये दो तीन टिप्स हैं, आप लोग फॉलो कीजिएगा और बताइएगा ज़रूर, क्योंकि ये ऑथेंटिक हैं और आठ दस साल से यूज़ हो रहे हैं, जो मैं आपको आज रिवील कर रही हूँ। अच्छा जी, अब आप ये देख लें नेक्स्ट इसका वे क्या है। अगर आप वो नहीं लगा रहे हो, एक्वा पैन केक नहीं लगा रहे हो, ड्राई पैन केक नहीं लगा रहे हो, तो आपने थोड़ी सी मिनरल बेस ले लेनी है। इस मिनरल बेस के अंदर आप लोगों ने fixing spray डाल देना है, ठीक है जी। ये देखें, fixing spray डालने के बाद आपको पता है ना, जब मिनरल बेस के अंदर हम लोग डालते हैं वो थोड़ा सा बताती है कि भाई मैं मिनरल बेस हूँ, मुझे क्यों छेड़ दिया आप लोगों ने। ये देखें, ये हम लोगों ने बना लिया जितनी हमें ज़रूरत है, बना के ब्रश से हम लोगों ने इसको अप्लाई कर दिया। देखिए ये कितनी स्मूथली अप्लाई हो रही है, पानी से इतनी स्मूथली अप्लाई नहीं होती जितनी ये fixing spray से स्मूथली अप्लाई होती है, और इतनी जल्दी ड्राई होती है और बिल्कुल पैची नहीं होती, बिल्कुल ख़राब नहीं होती, और आपको बाद में fixing spray करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो कभी ब्लशन पे लग जाता है, कभी आइस आई शेड पे लग जाता है, तो वो इधर उधर हो जाती है आपकी बेस और आप लोग बहुत परेशान हो जाते हो और पूछते हो कि क्या करें। ये देख लें दूसरी तरफ वाले पे भी, जैसे हमने दूसरी तरफ अप्लाई किया था, इसको मैंने अप्लाई कर लिया ताकि मैं आपको वॉश करके दिखा दूँ, आप लोगों को पता चल जाए कि इन दोनों में किस तरह से ये यूज़ होता है। ये देखें कितनी ज़बरदस्त तरीके से ये फ्लॉलेस तरीके से एब्जॉर्ब हो गया। अब ये देखें फेस होता तो कितनी ज़बरदस्त लुक आती है, अभी तो ये हाथ है तो आप ये देखें कितनी ज़बरदस्त लुक आ रही है। ये देखें मैं धूप पे भी आपको करके दिखाती हूँ, कहीं से नहीं लग रहा कि हम लोगों ने ओवर कोई चीज़ लगाई है, क्योंकि वो स्किन के अंदर बिल्कुल एब्जॉर्ब हो गई है। ये अब इसका नेक्स्ट तरीका देख लें। ये आप लोगों ने कोई भी शाइनर लेना है जो आपके पास हो, आप लोग कहते हो लॉन्ग लास्टिंग नहीं होता, पैची हो जाता है, आप लोग ये देख लें, आपने इसके ऊपर setting spray अप्लाई करना है। setting spray आपने इसके ऊपर ही अप्लाई करना है। ये देखें, आप लोगों ने ब्रश लेना है। जब आप लोग ब्रो बोन को लगाते हो तो आपने वही ब्रश यूज़ करना है और ब्रो बोन को आपने इस तरह से हाईलाइट कर देना है और वो कुछ हो जाएगा आपका, कहीं नहीं जाएगा शेड, ठीक है। और अगर जब आपने चीक बोन पे अप्लाई करना है तो हाथों से ऊपर करके ये देखें, ये मैं आपको वॉश करके भी दिखाती हूँ, वॉश के बाद भी ये नहीं हटेगा। जिस तरह से पाउडरी लुक आ जाती है ग्लॉस लगाने से, तो ये पाउडरी लुक नहीं आएगी बिल्कुल भी, ये बिल्कुल पेनिट्रेट कर जाएगा, स्किन आपकी ग्लॉसी ज़बरदस्त बन जाएगी। आप लोग करके देखिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा। तीसरी बात, तीसरा स्प्रे होता है जनाब, ये जो आप लगाते हो ना उसके ऊपर जो काशीज़ यूज़ करते हैं शाइनर वाला, उसके अंदर अगर आप किसी भी fixing spray के अंदर शाइनर डाल के रख दोगे और इसी तरह से बेस के जो जो स्टेप मैंने बताए आप यूज़ करोगे तो वैसी ही शाइन आएगी। ये आप देख लो, ये मैं इसको वॉश कर रही हूँ आप लोगों के सामने। ये देखें शाइनर भी लगा हुआ है, शाइनर भी नहीं उतर रहा और बेस भी नहीं उतर रही। हालांकि मैंने अभी पूरे स्टेप भी फॉलो नहीं किए और नहीं हुआ। ये देखें, ये मेरी बेटी आई है, मैंने उसको कहा ज़रा हाथ इसके ऊपर मारो, ये देखो, ये देखें, ये आपके सामने है। ये बेस वाला एरिया आप लोग देख लो और उसके बाद ये देखें, ये बेस आप लोग देख लो, कहीं से भी नहीं हिली। और ये देखें, ये आप देख लें, ये शीन देखें आप लोग, ये आप लोगों का हाइलाइटर अभी तक ठहरा हुआ है। ये देखें, नज़र आ रहा है आप लोगों को। अच्छा जी, मैं kashees का भी आपको दिखा दूँ। ये गोल्डन कलर का होता है और डल सिल्वर सिल्वर सा होता है, ये इस तरह का होता है। आप किसी भी fixing spray के अंदर आप लोग जब शाइनर डाल के रख लोगे, लिक्विड शाइनर जिसको लुमिनाइज़र बोलते हैं, तो वो इस तरह का बन जाएगा। आप लोग लास्ट में इसको करोगे तो बिल्कुल वैसी ही लुक आएगी जैसे मैंने आपको बताया। दुआओं में याद रखिएगा, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ज़रूर अप्लाई कीजिएगा और आप लोगों ने मुझे ज़रूर फीडबैक देना है। अपना ख्याल रखिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। मेरी सेहत के लिए दुआ कीजिएगा।